नमस्कार दोस्तों, आपका दिल से स्वागत है मन सुंदर के आज के विशेष मिनी एपिसोड में। इस एपिसोड में हम एक दिलचस्प और रोमांचक कहानी के साथ आपके सामने हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं, टीवी सीरियल मन सुंदर में एक नया मोड़ आ चुका है, जिसमें अग्नि एक बड़ा चाल चलने वाली है। उसकी योजना है कि वह रूही को इस घर से हमेशा के लिए निकाल दे, लेकिन वह यह नहीं जानती कि नाहर हमेशा रूही की रक्षा करेगा। हाल ही में नाहर ने रूही का जन्मदिन बेहद खास तरीके से मनाया था, जिससे अग्नि का पारा चढ़ गया है। अब अग्नि केवल यह चाहती है कि किसी भी तरह से रूही इस घर से चली जाए, ताकि उसकी जिंदगी की परेशानियां खत्म हो सकें। अग्नि का यह खतरनाक खेल जल्द ही एक नई दिशा में बढ़ने वाला है, क्योंकि आगामी एपिसोड में हम देखेंगे कि पुलिस नाहर से पूछताछ के लिए घर में आने वाली है। इस बीच अग्नि ने एक ऐसा जाल बुन रखा है जिसमें वह चाहती है कि नाहर को पूरी सच्चाई पता चले, लेकिन अग्नि को यह नहीं पता कि नाहर केवल एक नज़र में समझ जाएगा कि रूही ही उसकी पत्नी है। इसी बीच अग्नि ने पहले से ही डिवोर्स पेपर तैयार कर रखे हैं, लेकिन कहानी में एक ट्विस्ट आ जाता है जब कोर्ट से ये डिवोर्स पेपर रिजेक्ट हो जाते हैं। वजह यह है कि जिस पर नाहर का साइन होना चाहिए था वह केवल एक जेरोक्स साइन है। अब नाहर को सारी सच्चाई पता चल जाने के बाद अग्नि की मुश्किलें और बढ़ने वाली हैं। वह जितना भी चालाकी से योजना बनाए, नाहर हमेशा एक कदम आगे रहेगा। अग्नि ने रूही को इस घर से निकालने के लिए एक बड़ा प्लान बनाया है, लेकिन क्या वह अपने मकसद में सफल हो पाएगी? जैसे ही पुलिस घर में आएगी और नाहर से सवाल जवाब शुरू करेगी, उसके बाद अग्नि का खेल खुलकर सामने आ जाएगा। नाहर को जब सच्चाई का पता चलेगा तो वह निश्चित रूप से अग्नि के खिलाफ खड़ा होगा। वह समझ जाएगा कि उसके और रूही के बीच की बुनियादी सच्चाई क्या है। इस एपिसोड में हमें यह भी देखने को मिलेगा कि अग्नि के खिलाफ नाहर के रुख में क्या बदलाव आता है। क्या वह अपनी पत्नी को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा देगा? क्या अग्नि के खतरनाक इरादे सफल होंगे या नाहर अपनी पत्नी रूही की रक्षा कर पाएगा? दोस्तों, आज का यह एपिसोड यहीं समाप्त होता है। हमें उम्मीद है कि आपको यह एपिसोड पसंद आया होगा। आज के एपिसोड में आपका कौन सा सीन सबसे ज़्यादा पसंद आया? कृपया कमेंट बॉक्स में अपने विचार साझा करें। यदि आप ऐसे ही नए और दिलचस्प सीरियल के एपिसोड्स का आनंद लेना चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले एपिसोड की सूचना आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, वीडियो को लाइक करना न भूलें। हम जल्द ही वापस आएंगे एक नए और रोमांचक एपिसोड के साथ। धन्यवाद।
मॉर्निंग गाइस, आप सब कैसे हो? गाइस हम सुबह सुबह उठते हैं, नाश्ता खाने जाते हैं तो हम देखते हैं थोड़ा सा बकरी के बच्चे को हम थोड़ा सा मुड़मुड़े वगैरह देते हैं, वो भी खाने लगता है। गाइस बकरी की बच्चा, ये बकरी है। और गाइस हमारे यहाँ पर घास वगैरह रखे रहता है, क्योंकि यहाँ पर बछड़ा था और बकरा था, घास खाने लगता है। गाइस इसी तरह से हम दूसरे वाला घर जाते हैं, वहाँ पर एक बिल्ली रहता है और बिल्ली के बच्चा रहता है हमारे घर पे, आप देख सकते हैं। गाइस और ये जो हमारे गांव का नज़ारा है, आप देख सकते हैं। ये जो हमारे गांव का कूचबिहार जिला शीतलकुची नगद नयापारा गांव है, आप देख सकते हैं। इसी तरह से नज़ारा है हमारे गांव का और जो हमारे गांव में बहुत ही अच्छा है, आप देख सकते हैं। और इसी तरह से आप थोड़ा सा आगे जाते हैं, एक बकरी के ऊपर उसके बच्चा भी बैठा हुआ था। गाइस इसी तरह से अगर हमारे वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइए गाइस।